दोस्तों, आज आपके लिए रेस्टोरेंट स्टाइल गोभी मटर की रेसिपी लाई हूँ। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल रेस्टोरेंट में खा रहे हैं।
अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
सबसे पहले पैन में हम लेंगे 2 टेबलस्पून सरसों का तेल। इसमें हम डालेंगे अब 1 टीस्पून जीरा, आधा स्पून हींग और फिर इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। इसे अच्छे से मिक्स करें। अब हम इस पर डालेंगे हम 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। प्याज को हमारे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक ताकि हमारे प्याज जल्दी से फ्राई हो जाए। और इसे फिर धीमी आंच पे हम ढक के रख देते हैं। प्याज हमारे फ्राई हो गए हैं अच्छे से। तो अब हम इसमें डाल देते हैं मसाले। मसाले में हम डालेंगे 1/4 स्पून हल्दी पाउडर, 1 स्पून हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर और इसमें हम डालेंगे 1 स्पून धनिया पाउडर। अच्छे से मिक्स करें। 1 मिनट के लिए हमने मसालों को सौटे कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो प्यूरी। तो मैंने 2 टमाटर की टमाटो प्यूरी बनाई है, इसे हमने इसमें डाल दिया। अब इसे अच्छे से मिक्स करें। टमाटर को हम ढककर 5 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये ऑयल छोड़ने लग जाए। टमाटर हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, आप देख सकते हैं चारों तरफ जो है तेल निकल गया है। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे 2 स्पून दही। अच्छे से मिक्स करें और दही को मिक्स करने के बाद भी हम इसे 2 मिनट तक इसी तरह हिला के पकाएंगे ताकि दही भी अच्छे से पक जाए और फिर से हमारा मसाला ऑयल छोड़ने लगे। मसाला हमारा तैयार है, चारों तरफ से ऑयल निकलने लगा है। अब हम इसमें डाल देंगे हमारी साफ और नीट धो के रखी हुई गोभी और हम इसमें डालेंगे मटर के दाने। अब इसे अच्छे से मिक्स करें। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी।
प्याज फ्राई करते समय हमने थोड़ा सा नमक डाला था, तो अब स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक और डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, तो मैं आधा स्पून गरम मसाला डाल रही हूँ। और इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। अब इसे अच्छे से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद इसे 5 से 10 मिनट के लिए हम धीमी आंच पे ढक के पकाएंगे। हमारी गोभी मटर ऑलमोस्ट तैयार हो गई है, बहुत टेम्पटिंग लग रही है। आप देख सकते हैं चारों तरफ से ऑयल भी निकल गया है और बहुत ही अच्छी थिक ग्रेवी बनी है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब इसमें लास्ट स्टेप करेंगे और वो है इसको गार्निशिंग। गार्निशिंग के लिए हम डाल देंगे इसमें हरा धनिया। मिक्स करें और बस गरम गरम हॉट हॉट चपाती या नान जिसके साथ चाहें उसके साथ खाइए।